नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। हम प्रतिदिन न्यूज बुलेटिन के अंत में अपने दर्शकों से पांच सवाल पूछेंगे। यह सवाल इसी न्यूज से जुड़ा होगा। ऐसे में आपको इन सभी न्यूज को ध्यान से सुनना है और इसका सही सही जवाब देना है। सबसे ज्यादा सही जवाब देने वाले यूजर का नाम हम वीडियो के लास्ट में लेंगे। वहीं अब खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। शारदीय नवरात्र के पांचवें दिन मां स्कंद माता की पूजा। मैट्रिक के लिए परीक्षा फॉर्म भरने की तारीख बढ़ी। बिहार के सैंतीस जिलों में 20 सूत्री समितियों का हुआ गठन। Sudhakar Singh ने चौथे कृषि रोड मैप को लेकर दिया बयान। संजू सैमसन ने महेंद्र सिंह धोनी और जोस बटलर से की मुलाकात। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। शारदीय नवरात्र के पांचवें दिन मां स्कंद माता की पूजा। आज नवरात्र का पांचवा दिन है। ऐसे में आज मां दुर्गा के स्कंद माता रूप की पूजा की जाती है। कहा जाता है कि मां स्कंद माता की पूजा अर्चना करने से सुख समृद्धि के साथ साथ संतान की प्राप्ति होती है। इनकी चार भुजाएं हैं, जिनमें से दो में हाथों में कमल है तो वही एक हाथ में कार्तिक बाल रूप में बैठे हुए हैं और एक अन्य हाथ में मां आशीर्वाद देते हुए नजर आ रही हैं। स्कंद माता कमल में विराजमान है। बता दें कि स्कंद माता को श्वेत रंग प्रिय है। कहा जाता है कि स्कंद माता से युद्ध प्रशिक्षण लेने के पश्चात भगवान स्कंद ने तारकासुर का वध किया था, इसलिए माता को स्कंद माता स्वरूप की पूजा की जाती है। मां अपने भक्तों पर पुत्र के समान स्नेह लुटाती है। D.El.Ed का result जारी, बहत्तर हजार चार सौ उन्नीस अभ्यर्थी हुए सफल। बीते दिन बुधवार को रात 9 बजे प्राथमिक शिक्षकों के लिए ली गई परीक्षा का result बीपीएससी की ओर से जारी कर दिया गया है। बता दें इस परीक्षा में पास होने वाले अभ्यर्थियों की संख्या कुल बहत्तर हजार चार सौ उन्नीस है, जिसमें बासठ हजार छह सौ तिरपन सामान्य श्रेणी के तो वहीं सात हजार सात सौ नब्बे उर्दू के और शेष पद बांग्ला के थे, जिन्हें अलग अलग जारी किया गया। वहीं इसके अलावा उच्च माध्यमिक के सात और विषयों के भी result जारी कर दिए गए हैं। मंगलवार को उच्च माध्यमिक के सोलह विषयों का result जारी किया गया था। वहीं आज यानी कि उन्नीस अक्टूबर को माध्यमिक शिक्षकों का भी result जारी कर दिया जाएगा और साथ ही आज उच्च माध्यमिक शिक्षकों के बचे बीस विषयों का भी result जारी किया जाएगा। बिहार के सैंतीस जिलों में बीस सूत्री समितियों का हुआ गठन। बीते दिन देर रात मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग की ओर से अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि नीतीश सरकार की ओर से मुंगेर को छोड़ बाकी अन्य सभी सैंतीस जिलों के लिए जिला स्तरीय बीस सूत्री कार्यक्रम कार्यान्वयन समिति का गठन कर दिया गया है, जिसमें बिहार की राजधानी पटना के अध्यक्ष के रूप में बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi यादव को और उपाध्यक्ष के रूप में अशोक चौधरी का चयन किया गया है। वहीं नालंदा के लिए अध्यक्ष के रूप में वित्त मंत्री विजय चौधरी को चुना गया है। इसी तरह अन्य जिलों के लिए अध्यक्ष और उपाध्यक्ष अलग अलग मंत्रियों को बनाया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीस सूत्री जिला स्तरीय समिति में जिला प्रभारी मंत्री को अध्यक्ष बनाया गया है।
मैथिली भाषा और साहित्य के मार्तंड विद्वान Pandit Govind Jha का हुआ निधन। बुधवार की देर रात को मैथिली भाषा और साहित्य के मार्तंड विद्वान Pandit Govind Jha का 102 वर्ष के उम्र में निधन हो गया। उन्हें उन्नीस सौ तिरानवे में साहित्य अकादमी का मूल और अनुवाद का पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो वहीं 1988 में फादर कमिल बुल्के पुरस्कार, 2008 में प्रबोध साहित्य सम्मान रांची से विश्व भर साहित्य सम्मान और चेतना समिति से ताम्रपत्र दिया गया। इन्होंने शब्दकोश निर्माण के क्रम में मैथिली सहित हिंदी, अंग्रेजी, बांग्ला, नेपाली, अवहट्ट, प्राकृतिक आदि भाषाओं के लिए प्रशंसनीय कार्य किए। इन्होंने तीन उपन्यास, तीन कथा संग्रह, सात नाटक, एक कविता संग्रह, छह आलोचनात्मक निबंध संग्रह, दो जीवनी विनिबंध, तेरह भाषा ग्रंथ, चार कोश ग्रंथ, आठ संपादित ग्रंथ, आठ अनुवाद सहित bibliography of Indian literature of encyclopedia of Indian literature के निर्माण में भी अपना योगदान दिया है। इस प्रकार इन्होंने छप्पन पुस्तकों की रचना की। मैट्रिक के लिए परीक्षा फॉर्म भरने की तारीख बढ़ी। अगर आप भी उन छात्रों में से हैं जिन्होंने अब तक मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2024 के लिए ऑनलाइन आवेदन नहीं किया है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा ऐसे छात्रों को आवेदन करने के लिए अंतिम मौका दिया गया है। दरअसल बिहार बोर्ड की ओर से मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2024 के लिए विलंब शुल्क के साथ ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि 28 अक्टूबर तक बढ़ा दी गई है। पहले यह तारीख 18 अक्टूबर 2023 तक निर्धारित की गई थी। मालूम हो कि बिहार बोर्ड के अनुसार कई स्कूल और कॉलेज ऐसे हैं जिनके द्वारा अब तक परीक्षा के लिए आवेदन नहीं भरा गया है। ऐसे में छात्रों के हित को ध्यान में रखते हुए बोर्ड की ओर से आवेदन करने की तिथि को विस्तारित किया गया है। वहीं इसके अलावा बोर्ड की ओर से यह भी कहा गया है कि अगर किसी छात्र का परीक्षा का फॉर्म नहीं भरा होता है तो उसके जिम्मेदार संबंधित स्कूल या कॉलेज होंगे। Simaria Tirtha को Sanjay Jha ने बताया Gateway of Mithila. बीते दिन बुधवार को सिमरिया में आयोजित राजकीय कल्पवास मेले का उद्घाटन करने पहुंचे जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा के द्वारा कहा गया कि सिमरिया को हर की पौड़ी के तर्ज पर विकसित किया जा रहा। उन्होंने कहा कि आने वाले दिनों में Simaria Tirtha देश के बेहतरीन पर्यटन स्थल में शामिल होगा। पिछली बार कल्पवास मेला क्षेत्र में गंगा का पानी आने से श्रद्धालुओं को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा था, जिसके बाद सीएम नीतीश के निर्देश पर सिमरिया धाम के विकास में जल संसाधन विभाग जुट गया है। यहां 1200 स्क्वायर फुट में कई तरह के काम किए जाएंगे। यहां लोगों को कई तरह की सुविधाएं मिलेंगी। उन्होंने सिमरिया को गेट ऑफ मिथिला बताया। शिक्षक नियुक्ति के दूसरे चरण में आएंगी इतनी रिक्तियां। बिहार सरकार शिक्षक नियुक्ति के दूसरे चरण की तैयारी में जुट गया है। ऐसे में बता दें कि बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा दूसरे चरण के लिए सत्तर हजार रिक्तियां पहले ही निर्धारित कर दी गई है। वहीं अब इसमें पहले चरण में बचे हुए अड़तालीस हजार रिक्तियों को भी जोड़ दिया जाएगा, जिसके बाद दूसरे चरण के तहत निकलने वाले रिक्तियों की कुल संख्या एक लाख बीस हजार हो जाएगी। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार शिक्षक नियुक्ति के दूसरे चरण के लिए अक्टूबर के अंतिम या नवंबर के पहले सप्ताह में विज्ञापन निकाला जा सकता है। हालांकि इसको लेकर विभाग की ओर से कुछ भी आधिकारिक तौर पर नहीं कहा गया है। वहीं पहले चरण के तहत ही दूसरे चरण की भी जिम्मेदारी बीपीएससी को सौंपी जाएगी।
Anand Mohan को MP MLA court ने इस मामले में किया बरी। वर्ष 2021 के एक मामले में पूर्व सांसद Anand Mohan को MP MLA court के द्वारा साक्ष्य के अभाव में बरी कर दिया गया है। बता दें कि जेल में बंद रहने के दौरान Anand Mohan के पास से चार मोबाइल बरामद करने के मामले में सुनवाई होने के बाद ACJM Shri MP MLA court Nitish Kumar के द्वारा साक्ष्य के अभाव में बाइज्जत बरी कर दिया गया। पक्षकार वकील महेंद्र चौधरी, अरुण कुमार सिंह, नवीन कुमार एवं सरकारी अधिवक्ता युधिष्ठिर प्रसाद थे। वहीं बरी होने के बाद Anand Mohan के द्वारा कहा गया है कि उन्हें न्यायालय पर भरोसा था, यह महत्वपूर्ण फैसला है। उन्होंने कहा कि जेल में अच्छे चाल चलन के आधार पर रिहाई मिली। नवनियुक्त शिक्षकों के लिए Bihar सरकार ने बुक की होटल। बीते दिन से राज्य भर में Bihar लोक सेवा आयोग द्वारा चयनित शिक्षकों की काउंसलिंग की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में जिन नवनियुक्त शिक्षकों की काउंसलिंग की प्रक्रिया पूर्ण हो गई है, उनका प्रशिक्षण आज से शुरू हो चुका है, जो कि 2 नवंबर तक चलेगा। इसी को देखते हुए Bihar सरकार की ओर से सरकारी प्रशिक्षण संस्था के अलावा शहर के नौ निजी होटलों, संस्थाओं के भवनों को प्रशिक्षण स्थल के रूप में चुना गया है। बता दें कि सरकारी शिक्षक प्रशिक्षण संस्थानों में बाईस हजार पाँच सौ अस्सी नवनियुक्त शिक्षकों को प्रशिक्षित किया जाएगा। मालूम हो कि इस प्रशिक्षण में नवनियुक्त शिक्षकों को स्कूल में बच्चों के साथ उनके बर्ताव और दूसरे तकनीकी पहलुओं से अवगत कराया जाएगा। बता दें कि इस ट्रेनिंग के लिए विश्वविद्यालयों एवं कॉलेजों से अवकाश प्राप्त प्राध्यापकों का भी चयन किया गया है। अमित शाह की रैली को लेकर 16 जिलों के नेताओं को मिला टास्क। 5 नवंबर को एक बार फिर से केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह अपने मुजफ्फरपुर में होने वाली रैली को लेकर Bihar आ रहे हैं। ऐसे में उनके आगमन को लेकर प्रदेश भाजपा की ओर से तैयारियों में पूरी ताकत लगा दी गई है। बता दें कि बीजेपी के 16 जिलों के अध्यक्ष, पदाधिकारी, सांसद, विधायक समेत अन्य कार्यकर्ताओं को भीड़ जुटाने का टास्क दिया गया है। वहीं 15 अक्टूबर को बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी भी अमित शाह की रैली को लेकर समीक्षा बैठक करेंगे। मालूम हो कि महज दो महीने के भीतर गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा Bihar में दूसरी रैली की जाने वाली है। इससे पहले वो 16 सितंबर को Bihar पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने मधुबनी जिले के झंझारपुर में रैली को संबोधित किया था। Sudhakar Singh ने चौथे कृषि रोड मैप को लेकर दिया बयान। बीते दिन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा चौथे कृषि रोड मैप का उद्घाटन किया गया। इसी बीच अब नीतीश सरकार में विधायक और पूर्व कृषि मंत्री Sudhakar Singh के द्वारा चतुर्थ कृषि रोड मैप को लेकर एक बड़ा बयान देते हुए कहा गया है कि इसके बारे में हमने सुना है और इसकी प्रति हमने विभाग से मांगी है। ऐसे में प्रति मिलने के बाद देखेंगे कि चौथे कृषि रोड मैप में पिछले तीन कृषि रोड मैप में क्या अंतर है। इनके आधार पर ही हम लोग बता पाएंगे कि यह कितना सफल हो पाएगा या जिन लक्ष्यों की तरफ बढ़ना था वो लक्ष्य निर्धारित है कि नहीं। उन्होंने कहा कि आज अगर Bihar के किसानों की तुलना पंजाब के किसानों से की जाए तो उनके मुकाबले 3.5 से 4 गुना कम है। Bihar में एमएसपी की खरीद नहीं है।
Prashant Kishore ने बिहार शिक्षक भर्ती के नियुक्ति पत्र पर उठाए सवाल। जन सुराज पदयात्रा के सूत्रधार Prashant Kishore ने बीपीएससी बिहार शिक्षक भर्ती के नियुक्ति पत्र पर सवाल उठाते हुए कहा कि नीतीश कुमार और महागठबंधन की सरकार साल भर में सरकारी नौकरी दे दे तो मैं उनके समर्थन में इस अभियान को वापस ले लूंगा और इतना ही नहीं, उनका झंडा लेकर घूमूंगा। महागठबंधन वालों ने जिस दस लाख नौकरी के बारे में कहा था उस बात को साल भर हो गए। मुझे ये बात बता दीजिए पत्रकार होने के नाते कि बिहार में दस लाख के मुकाबले कितने लोगों को नौकरी मिल गई। विज्ञप्ति जारी होना, नौकरी के लिए परीक्षा होना, नौकरी मिलना नहीं है। हम आपको हजारों लड़कों से मिला सकते हैं जो पिछले पांच सालों से एडमिट कार्ड लेकर परीक्षा देकर घूम रहे हैं। प्रश्न पत्र लीक हो गया, कोई कोर्ट में चला गया, पर अब तक उनकी नियुक्ति नहीं हुई। जब नियुक्ति हो जाए तब बात कीजिएगा। शिक्षक भर्ती परीक्षा में सफल हुए अभ्यर्थियों को Tejashwi यादव ने दी बधाई। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा शिक्षक भर्ती परीक्षा में सफल हुए अभ्यर्थियों का result जारी कर दिया गया है। ऐसे में इस पर बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi यादव के द्वारा सभी सफल अभ्यर्थियों को बधाई दी गई है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि इतिहास में कभी भी साठ दिनों के अंदर लाखों की इतनी बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों के लिए परीक्षा का आयोजन तथा उसके नतीजे घोषित नहीं किए गए थे। उत्तीर्ण हुए अभ्यर्थियों के जिला आवंटन की सूची भी तैयार कर ली गई है। शिक्षक भर्ती परीक्षा के सफल आयोजन के लिए बीपीएससी की पूरी टीम भी बधाई की पात्र है। बिहार बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा में सफल हुए सभी एक लाख बाईस हजार तीन सौ चौबीस अभ्यर्थियों को बहुत बहुत बधाई। बिहार के उज्जवल भविष्य का मजबूत आधार तैयार करने की जिम्मेदारी आपके कंधों पर है। बिहार वासियों की अपेक्षा है कि आप अपने दायित्व का निर्वहन पूरी निष्ठा और कर्तव्य परायणता के साथ करेंगे। वो प्रतिभाशाली साथी जो इस बार परीक्षा उत्तीर्ण नहीं कर सके, उनके लिए और रिक्तियों एवं अधिक प्रयास प्रतीक्षा कर रहे हैं तथा उन्हें अपनी प्रतिभा और मेहनत प्रदर्शित करने के लिए अन्य विविध अवसर मिलते रहेंगे। बिहार भाजपा में गुटबाजी पर बोले सम्राट चौधरी। बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi यादव के द्वारा यह दावा करते हुए कहा गया था कि बिहार भाजपा में गुटबाजी हो रही है, पर अब इस पर बिहार प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा प्रतिक्रिया देते हुए कहा गया है कि भाजपा में सबका साथ सबका विकास है। यहाँ मल्टीपर्पज नेता है, राजद में एक मालिक है और उन सब उनके नौकर। उन्होंने कहा कि राजद एक व्यक्ति की पार्टी है। लालू जी कल भी अपराधी थे और आज भी हैं। कोर्ट ने उनको क्लीन चिट नहीं दिया है और कोई दे भी नहीं सकता। उन्होंने कहा कि अब Tejashwi यादव भी अपने पिता की राह पर चल रहे हैं। भाजपा ने ही लालू यादव को पहले मुख्यमंत्री बनाया था, हालांकि बाद में भाजपा उस सरकार से अलग हो गई थी। संजू सैमसन ने महेंद्र सिंह धोनी और जोस बटलर से की मुलाकात। भारतीय टीम के विकेटकीपर बल्लेबाज संजू सैमसन ने भारत के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी और इंग्लैंड के कप्तान जोस बटलर से मुलाकात की। बता दें कि उन्होंने यह मुलाकात तब की जब वे सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में केरल टीम की अगुवाई करते हुए खेलने के लिए मुंबई पहुंचे थे, जहां उन्होंने धोनी और जोस बटलर से मुलाकात की। बता दें कि अपनी इस मुलाकात की तस्वीर संजू सैमसन ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर भी शेयर किया है। उन्होंने इस तस्वीर को शेयर करते हुए लिखा है कि मेरे पसंदीदा खिलाड़ियों में से दो, मालूम हो कि आज संजू सैमसन की अगुवाई वाली केरल टीम बिहार के खिलाफ खेला गया है। दरअसल संजू सैमसन का चयन आईसीसी विश्व कप 2023 के लिए नहीं हुआ है।
अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा ने Gateway of Mithila किसको बताया है? Option A Simaria, option B Purnia, option C Patna, option D Arwal. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए सिमरिया। अगला सवाल, शिक्षक नियुक्ति के दूसरे चरण में कितनी रिक्तियों पर बहाली निकलेंगी? ऑप्शन ए एक लाख चौबीस हजार, ऑप्शन बी दो लाख बीस हजार, ऑप्शन सी एक लाख बीस हजार, ऑप्शन डी एक लाख पचास हजार। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी एक लाख बीस हजार। अगला सवाल, मैट्रिक वार्षिक परीक्षा का ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि कब तक बढ़ाई गई है? ऑप्शन ए चौबीस अक्टूबर, ऑप्शन बी अट्ठाईस अक्टूबर, ऑप्शन सी सत्ताईस अक्टूबर, ऑप्शन डी तीस अक्टूबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी अट्ठाईस अक्टूबर। अगला सवाल, नवरात्र के पांचवें दिन मां दुर्गा के किस रूप की पूजा की जाती है? Option A Chandraghanta, option B Kalratri, option C Kushmanda, option D Skandmata. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी स्कंद माता। अगला सवाल, Bihar के चौथे कृषि रोड मैप का किसके द्वारा उद्घाटन किया गया है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल, ऑप्शन बी राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी, ऑप्शन सी राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, ऑप्शन डी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, उमेश ऋषिदेव, मोटू रंगीला, पप्पू कुमार, भान प्रकाश मौर्य, पवन सिंह, जैसिका गुप्ता, मोहम्मद फहीम, कुश कुमार यादव, पार्वती रॉय, कृष्णा कुमार, राजेश कुमार, सिद्धार्थ कुमार, राजकिशोर महतो, अर्जुन रमा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, अगर आपको मौका मिले तो आप किस भारतीय खिलाड़ी से मिलना चाहेंगे? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।